गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स और नमस्कार आप सबका फिर से Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में मैं दिनेश कुमार पांडे दिल से स्वागत करता हूं। और आज हम लोग फिर से MPPSC प्री के Crash Course जो Competition Community द्वारा शुरू किया गया है उसके एक और पार्ट को लेकर के आज हम लोग स्टडी करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नेशनल बैंक एंड rbi. ठीक, तो rbi से रिलेटेड आपके में क्वेश्चन अगर आते हैं तो वहाँ पर ये चीज़ें आपको काम आएंगी जो आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। और इससे रिलेटेड जैसे अपन अब अगर अपन क्वेश्चन पेपर देखते हैं, जैसे मैं आपको शुरू में ही बता चुका हूँ कि जो इकोनॉमिक्स का जो पोर्शन है, ठीक, वो इकोनॉमिक्स का पोर्शन ऐसा है कि उसमें आपको करेंट लेवल पर ज़्यादा फोकस करना है। मतलब इकोनॉमिक्स से जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके करंट लेवल से ज़्यादा आते हैं, ठीक, मगर फिर भी आपके सिलेबस में दिया हुआ है rbi, राष्ट्रीय बैंक और अलग-अलग पार्ट्स में दिए हुए हैं, ठीक है, तो उसको तो हम लोग स्टडी करेंगे, मगर आप अपडेट रहेंगे किससे, इकोनॉमिक्स के करंट अफेयर से। वो आपको बहुत प्रॉफिटेबल करेगा कि कैसे उसमें से क्वेश्चन बनेंगे और क्वेश्चन यहीं से ही आते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग उस चैप्टर पे बात करेंगे जिसका नाम है RBI, reserve bank of India के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है, एमसीक्यू है, वो आपको मैं बता चुका हूं। तो आज हम लोग इसको स्टडी करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं rbi. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो इसको शुरुआत करने से पहले, rbi को जानने से पहले ये जान लो कि rbi का गठन कैसे हुआ, कब हुआ और किस की सिफारिश पर इस कमेटी का, इस बैंक का गठन किया गया। तो rbi का गठन किया गया था 1935 में, जब भारत शासन अधिनियम आया था तो उसमें केंद्रीय बैंक का गठन किया गया था। भले उसका नाम rbi नहीं रखा गया था, मगर rbi का गठन बोलेगा तो 1935 में यहाँ पर ब्रिटिश इंडिया द्वारा, ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा एक कमीशन का गठन किया गया था जिसका नाम था रॉयल कमीशन। उस कमीशन की सिफारिश पर भारत में rbi का गठन किया गया और इसको जनवरी 1949 में नेशनलिज्म किया गया, मतलब राष्ट्रीयकरण किया गया किसका, rbi का, ठीक। भारत में अगर banking सिस्टम अपन देखते हैं तो भारत में सबसे पहला, भारत का जो पहला बैंक है, ठीक, उसका नाम क्या है, भारत का पहला बैंक है आपका 1786 में बना था, जिसका नाम था जनरल बैंक ऑफ इंडिया। तो जनरल बैंक ऑफ इंडिया को भारत का पहला बैंक कहा जाता है। अगर अपन बुक देखते हैं तो कई बुकों में लिखा रहता है बैंक ऑफ हिंदुस्तान, तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान से पहले बना था जनरल बैंक ऑफ इंडिया। और 1790 में क्या किया गया, इस जनरल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदल करके रख दिया गया हिंदुस्तान बैंक, ठीक, बैंक ऑफ हिंदुस्तान रखा गया। तो आपको ये पता होना चाहिए कि भारत का पहला बैंक है जनरल बैंक ऑफ इंडिया, बाद में इसका नाम बदल करके रख दिया गया बैंक ऑफ हिंदुस्तान, ठीक। उसके बाद 1921 में नहीं, उसके बाद 1881 में आपका पहला बैंक आया जो बनाए तो ब्रिटिशर्स थे, मगर उसका पूरा मैनेजमेंट कर रहा था कौन? इंडियन, और वो था अवध कमर्शियल बैंक। उसके बाद आया आपका 1894 में, अठारह सौ चौरानवे में आया आपका एक और बैंक 1880 1881, फिर 1894। अठारह सौ चौरानवे में एक और बैंक आया जिसका नाम था पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक। ये कंप्लीटली पूर्ण रूप से भारतीय नियंत्रण में पहला बैंक और भारतीयों द्वारा स्थापित पहला बैंक था ये। कौन सा? Punjab national bank. इसके बाद 1921 आया और 1921 में तीन बैंकों को मिलाकर के एक बैंक बनाया गया जिसको बोलते हैं इंपीरियल बैंक। और वो तीन बैंक कौन कौन से थे? Bank of Bombay, bank of Madras और बैंक ऑफ बंगाल। ये तीनों को मिलाकर के एक बैंक बनाया गया जिसको कहा गया इंपीरियल बैंक। ठीक, क्या नाम रखा गया? इंपीरियल बैंक नाम रखा गया। ठीक, 1921 में। फिर उसके बाद 1949 में क्या किया गया? rbi का राष्ट्रीयकरण किया गया, उसको राष्ट्रीय बैंक का दर्जा दिया गया, मतलब भारत का केंद्रीय बैंक बना वो। उसके बाद 1955 में, 1955 में, 1955 में आपका क्या किया गया कि इंपीरियल बैंक का नाम बदल करके रख दिया गया एसबीआई। क्या रख दिया गया? एसबीआई रख दिया गया। ठीक, फिर उसके बाद 19 जुलाई 1969 में क्या किया गया कि 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और उसके बाद 15 अप्रैल 1980 को 6 और बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। यहां पर समय ये था कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर रहे थे धीरे-धीरे, मगर धीरे से जब, ऐसा तो नहीं है कि जब मोदी सरकार आई तभी बैंकों पर ज़्यादा फोकस हुआ, उससे पहले भी कुछ बैंकों का एक दूसरे में विलय कर दिया गया और फिर उसके बाद मोदी जी जब आए तो भारत में जो 23-24 नेशनल बैंक थे उन सब को मिलाकर के अब भारत में वर्तमान में टोटल 12 बैंक हैं जिन्हें राष्ट्रीय बैंक का दर्जा दिया गया है। कितने बैंक है? 12। वो लास्ट में मैं बताऊंगा, ठीक, कि भारत में 12 टोटल बैंक है जिन्हें राष्ट्रीय बैंक का दर्जा दिया गया, जो नेशनल बैंक है। ओके, तो हमको यहाँ पर पढ़ना है क्या चीज? rbi. मगर थोड़ा सा banking सिस्टम को बताना जरूरी था कि भारत में banking कैसे शुरू हुआ, ठीक, इसलिए मैं आपको उसको बताया। मगर मेन है हमारा क्या चीज? rbi. तो चलिए अब आते हैं, फोकस करते हैं rbi पर, ठीक है। तो rbi, ठीक, तो reserve bank of India Bharat का केंद्रीय बैंक है। कैसा बैंक है? केंद्रीय बैंक है, ठीक। ये 1935 में क्या किया गया इसका?
1935 में ये बना, ठीक, और 1949 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। ये एकमात्र ऐसा बैंक है जहां पर आप अपना खाता नहीं खुलवा सकते, ठीक। ये केवल और केवल क्या करता है, बैंकों को रेगुलेट करता है, उनको नियंत्रण करता है, उनको अल्पकालीन दीर्घकालीन रोल, लोन देता है। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है, monetary policy जारी करना, मौद्रिक नीति जारी करना rbi का सबसे महत्वपूर्ण काम है। और यही मौद्रिक नीति ही हमारी अर्थव्यवस्था का, का कंडीशन बताती है कि हम लोग डेवलप में है, डेवलपिंग में है कि नॉन डेवलपिंग में है, ठीक। तो मौद्रिक नीति या monetary policy कौन इशू करता है, rbi इशू करता है। क्लियर, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट। अब जैसे मैंने आपको बताया rbi, तो rbi के कार्य, तो सबसे पहला इसका कार्य क्या है, बैंकों के लिए क्या करना, रूल रेगुलेशन बनाना। दूसरा इसका काम है क्या चीज कि नोट जारी करना, नोटों का निर्गमन करना। एकमात्र बैंक जो नोटों का निर्गमन करता है, नोट जारी करता है, सिक्के जारी करता है, ठीक। उसके बाद इसका तीसरा काम है आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम, अगर rbi से कुछ पूछता है तो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि monetary policy कौन इश्यू करता है। तो मौद्रिक नीति, क्या चीज, मौद्रिक नीति जारी करता है कौन, rbi, ठीक। ये monetary policy होती है, इसी को जारी करता है कौन, rbi. बाकी सब काम तो आपको नॉर्मली पता ही होगा, मगर फिर भी इसका एक इंपॉर्टेंट काम बस याद रखना है, वो भी कौन सा है, monetary policy इश्यू करना। आगे बताऊंगा monetary policy क्या होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखो monetary policy, ठीक है ना। monetary policy जो होती है, ठीक, मौद्रिक नीति जो होती है, ठीक, यही किस मुद्रा से संबंधित जो नीति बनाई जाती है उसको कहा जाता है monetary policy कहा जाता है या मौद्रिक नीति कहा जाता है। तो ये काम करता है कौन, rbi करता है। monetary policy जो होती है वो पांच प्रकार से जारी करता है कौन, rbi, ठीक। एक है आपका बैंक रेट, एक है सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो, एक है आपका एसएलआर सॉलिड लिक्विड रेशियो, एक है आपका रेपो रेट और एक है रिवर्स रेपो रेट, ठीक। तो ये पांच प्रकार से जारी करता है कौन, RBI. Bank rate, CRR, SLR, repo rate और रिवर्स रेपो रेट। अब ये क्या होता है तो सुनो, ठीक। सबसे पहले सबसे पहले आ जाओ बैंक रेट में, ठीक। तो बैंक रेट, बैंक रेट किसको बोलते हैं, ठीक। तो rbi जब, ध्यान देना ना, rbi जब कमर्शियल बैंकों को जब कमर्शियल बैंकों को rbi जब लोन देता है और जिस रेट पर लोन देता है उसको कहा जाता है बैंक रेट। ठीक, rbi द्वारा जब कमर्शियल बैंकों को आ, क्या दिया जाता है, लोन दिया जाता है और जिस रेट पर, जिस दर पर लोन देता है उसी को कहते हैं बैंक रेट। जैसे मान लो rbi एसबीआई को लोन दिया और उसको बोला कि मैं तुमसे 10 परसेंट ब्याज लूंगा, तो जो 10 परसेंट हुआ वही क्या कहलाता है, बैंक रेट कहलाता है। ठीक, इसके जस्ट है आपका रेपो रेट। देखो बैंक रेट और रेपो रेट में सिर्फ किसका फर्क है, टाइम पीरियड का। ठीक, कि rbi जब कमर्शियल बैंकों को शॉर्ट टाइम के लिए, अल्पकाल के लिए जब लोन देता है, यहां पर टाइम पीरियड आ जाएगा। अगर शॉर्ट टाइम के लिए लोन दिया तो रेपो रेट होगा, और बिना time period, time period decide नहीं होता, मतलब उसका टाइम निश्चित नहीं होता है, तब अगर लोन देता है तो कहलाता है बैंक रेट कहलाता है। तो rbi जब शॉर्ट टाइम के लिए बैंकों को, कमर्शियल बैंकों को, कमर्शियल बैंक किससे किसे कहा जाता है, कमर्शियल बैंक या वाणिज्यिक बैंक उस बैंक को कहते हैं जो क्या करता है, लेन देन करता है, जो लेन देन का काम करता है उसी को कहा जाता है कमर्शियल बैंक। तो जब rbi शॉर्ट टाइम के लिए कमर्शियल बैंकों को जिस दर पर लोन देता है, जिस रेट पर लोन देता है, उसको बोलते हैं रेपो रेट। बैंक रेट में टाइम डिसाइड नहीं है और रेपो रेट में टाइम डिसाइड है। ठीक, ये दोनों में वो देगा मगर उसमें अंतर क्या है कि उसमें टाइम डिसाइड नहीं है। रिवर्स रेपो रेट, अब देखो क्या होता है कि मान लो rbi जो है वो नोट छापता है, ठीक, तो कभी-कभी गवर्नमेंट जो होती है उसके पास पैसे की कमी हो जाती है, तो क्या कर सकती है, या तो विदेशों से पैसा लेगी, या तो किसी से ऋण लेगी, या तो rbi से लेगी। तो rbi से ऐसा तो नहीं कि मान लो मोदी जी को एक हज़ार रुपये की जरूरत है, मान लो, ठीक, तो अब मोदी जी को एक हज़ार रुपये की जरूरत है तो rbi को बोले कि काम कर यार एक हज़ार का नोट दे, तो बोलती है हाँ ठीक है छापती हूँ। अब तुरंत तो नहीं छाप सकते, ठीक। तो यहां पर क्या होता है कि रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है कि अब rbi कमर्शियल बैंकों से जिस रेट पर लोन लेगी, मतलब rbi लेती है उनसे पैसा, तो rbi जब लेगी और जिस रेट पर लेगी उसी को बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट। मतलब रिवर्स मार दी, पीछे आ गई, रेपो रेट में दी और रिवर्स रेपो रेट में खुद ही ले ली। तो rbi जिस रेट पर कमर्शियल बैंकों से लोन लेती है उसी को ही कहा जाता है रिवर्स रेपो रेट। ठीक, bank rate, repo rate, reverse repo rate. एक होता है आपका सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो। तो कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है कि यहां पर क्या होता है, जैसे मान लीजिए हमारा घर है, ठीक है ना, ओके, हमको हमारे घर वाले दिए हैं एक हजार रुपए, ठीक, अब एक हजार रुपए में दिए हैं और बोले कि काम करो कि अब उनको पता है कि लड़का बर्बाद है, एक हजार रुपए को एक दिन में खत्म कर देगा, तो मम्मी क्या बोलेगी, बेटा एक काम कर, पाँच सौ रुपये तू रख ले और पाँच सौ मेरे पास जमा कर दे, जब तुझे जरूरत हो तब तू क्या करना, मेरे से ले लेना। तो यही कंडीशन अपनाता है rbi. जब rbi कमर्शियल बैंकों से एक निश्चित अमाउंट, एक निश्चित दर पर एक निश्चित दर पर उनकी संपत्ति का कुछ हिस्सा अपने पास रखवाता है तो उसे कहते हैं C R R, cash reserve ratio. RBI रखवाएगा कमर्शियल बैंकों से कुछ हिस्सा अपने पास। मान लो किसी बैंक का एक लाख रुपए है संपत्ति, उसमें से 50 परसेंट अपने पास रखवा लिया rbi, तो जो पैसा रखवाया एक परसेंटेज, एक हिस्सा, उसी को ही कहा जाता है सीआरआर। तो rbi जिस रेट पर कमर्शियल बैंकों से, ठीक, उनकी कुल संपत्ति का कुछ हिस्सा अपने पास रखवाएगा तो उसी को कहा जाता है सीआरआर। और SLR solid ratio, solid liquid ratio, वैधानिक तरलता अनुपात, ये होता है कि सीआरआर में rbi अपने पास रखवाएगा और एसएलआर में बोलेगा तो तुम खुद ही रखो, उनको खुद रखने के लिए बोलता है। और जो बैंक अपने पास जब खुद ही अपने टोटल अमाउंट का कुछ हिस्सा अपने पास खुद सेव करके रखते हैं तो उसी को कहा जाता है एसएलआर। तो ये एसएलआर में वो क्या क्या रखते हैं, तो एसएलआर में वो लोग रखते हैं अपना गोल्ड, ठीक, एसडीआर, स्पेशल ड्राइंग रेशियो जो आपको कल बताया था आईएमएफ की मुद्रा, उसके बाद बॉन्ड, शेयर, ठीक, फॉरेन करेंसी। तो ये सारी चीजें क्या करती है, ये सारी चीजें किसमें आती है, एसएलआर में आती है। तो इसी को क्या करती है, जो कमर्शियल बैंक होती है अपने पास रखती है। तो कमर्शियल बैंक जिस दर पर जो भी परसेंटेज अपने पास स्वयं सुरक्षित रखेगी तो कहलाता है एसएलआर। अगर rbi के पास सुरक्षित रखेगी तो सीआरआर। अगर rbi लोन लेगा कमर्शियल बैंक से तो वो रिवर्स रेपो रेट। अगर rbi एक शॉर्ट टाइम के लिए कमर्शियल बैंकों को लोन देगा तो रेपो रेट है। अब बैंक रेट क्या होता है कि इसमें टाइम डिसाइड नहीं होता, rbi द्वारा कमर्शियल बैंकों को क्या दिया जाता है, लोन दिया जाता है, ठीक। और यही पांच ही पांच चीजें जब rbi इशू करता है तो उसी को ही कहा जाता है monetary policy, ठीक। पहले ये साल में दो बार जारी होते थे, मगर अब ये होते हैं क्वार्टरली, ठीक। तो अभी फरवरी में जारी हुआ था, ठीक, 10 फरवरी 2022 को monetary policy जारी की गई, जिसमें repo rate, reverse repo rate, CRR, SLR, इन सारों का क्या किया गया, रेट डिसाइड किया गया, ठीक, ओके। तो बैंक रेट कितना, 4.25%, सीआरआर कितना रखा गया है, 4%, एसएलआर कितना रखा गया है, 18%, रेपो रेट है 4% और उसके बाद रिवर्स रेपो रेट है 3.5%। ये एमएसएफआर भी जारी होता है मगर ये किसी काम का नहीं है, ठीक। तो बैंक रेट कितना है, 4.2%, ठीक, सीआरआर 4%, सीआरआर और रेपो रेट दोनों सेम, ठीक, बैंक रेट 4.25 परसेंट, सी आर आर और एस एल आर चार चार परसेंट है, और उसके बाद <clears throat> एस एल आर है आपका 18 परसेंट है, और रिवर्स रेपो रेट है आपका 3.35 परसेंट, three point three five percent है। कौन सा है? रिवर्स रेपो रेट। ठीक, तो ये याद रखना, ये पूछेगा क्वेश्चन में, ये पूछ सकता है आपसे क्वेश्चन में, ठीक, कि रेपो रेट कितना परसेंट है, रिवर्स रेपो रेट कितना परसेंट है। rbi से इससे ज्यादा हार्ड क्वेश्चन कभी नहीं आएगा, ठीक, कभी इतना डीप जाएगा ही नहीं क्वेश्चन वो वो मैक्सिमम यही monetary policy पूछेगा, ठीक, और उसमें से वो रेट ही पूछेगा, इससे ज़्यादा वो डीप जाएगा नहीं। और क्या पूछेगा उसमें, इससे ज़्यादा डीप नहीं जा सकता। क्लियर? ठीक, तो एक हो गया आपका सी आर आर, एस एल आर, फिर उसके बाद repo rate, reverse repo rate और बैंक रेट। तो बैंक रेट कितना है? 4.35 परसेंट। फिर उसके बाद आपका सी आर आर है आपका चार परसेंट, कैश रिजर्व रेशियो चार परसेंट, रेपो रेट भी चार परसेंट है, एस एल आर है अट्ठारह परसेंट और रिवर्स रेपो रेट है three, three point three five percent. ठीक, क्लियर? इतना याद रखना है किसके बारे में, मौद्रिक नीति या monetary policy के बारे में। एकदम इजी टॉपिक है, कोई हार्ड क्वेश्चन नहीं है इसमें और कोई ज़्यादा डीप क्वेश्चन नहीं आता। ठीक है, क्लियर? इतना जानना है आपको किसको लेकर के, monetary policy को लेकर के। इसी समय rbi ने क्या किया था कि एक ऑपरेशन चलाया था जिसको बोलते हैं ऑपरेशन ट्विस्ट। क्या बोलते हैं? ऑपरेशन ट्विस्ट बोलते हैं। और ये जो ऑपरेशन ट्विस्ट है, ठीक, इस ऑपरेशन ट्विस्ट का उद्देश्य क्या था कि अर्थव्यवस्था को गतिशीलता प्रदान करना, कि जो अर्थव्यवस्था हमारी नीचे नीचे जा रही थी उसको ऊपर पहुंचाने के लिए rbi के द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया और उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन ट्विस्ट। क्या नाम था? ऑपरेशन ट्विस्ट नाम से एक अभियान शुरू किया गया था 23 दिसंबर 2019 को। किसके द्वारा? rbi के द्वारा। ठीक है, ये क्या काम करने के लिए? अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए, कि अर्थव्यवस्था हमारी डूब रही थी, धीरे धीरे नीचे जा रही थी, तो उसको एकदम स्पीडली बढ़े, आगे बढ़े, हम लोग डेवलप कंट्री में आ जाए, इसको चलाने के लिए ऑपरेशन ट्विस्ट शुरू किया गया था rbi के द्वारा। इतना जानना है आपको rbi के बारे में, ठीक है ना, क्लियर। वर्तमान में भारत में 12 नेशनल बैंक हैं, ठीक, कितने नेशनल बैंक है? 12 नेशनल बैंक है। ओके, तो देखो कौन कौन से बैंक हैं जिनको नेशनल बैंक का दर्जा दिया गया है। पहला है, पहला है आपका क्या चीज? पहला है आपका बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक, बैंक ऑफ बड़ौदा। दूसरा एसबीआई, याद करते चलो, बैंक ऑफ बड़ौदा, एसबीआई, ठीक। उसके बाद आपका आ जाएगा पंजाब और सिंध बैंक, ठीक, पंजाब एंड सिंध बैंक। फिर उसके बाद चौथा आ जाएगा bank of Maharashtra, bank of Maharashtra आ जाएगा। फिर उसके बाद आ जाएगा आपका यूको बैंक, ठीक, Canara bank, bank of India, ठीक, UCO bank, Canara bank, bank of India, ठीक, उसके बाद आ जाएगा आपका पंजाब नेशनल बैंक, ठीक, पंजाब और सिंध बैंक था वो, ठीक, पंजाब नेशनल बैंक, फिर उसके बाद आंध्रा बैंक, क्लियर, ठीक, कौन कौन से बैंक हो गए? पहला आपका बैंक ऑफ बड़ौदा, फिर एसबीआई, ठीक, bank of Baroda, SBI, Punjab and Sind bank, Canara bank, UCO bank, Andhra bank, bank of Maharashtra, PNB, ठीक, पीएनबी, फिर उसके बाद एक बच गया आपका कौन सा, बैंक ऑफ इंडिया, नौ हो गए, ठीक, नौ के बाद दसवें नंबर पर आपका आ जाएगा बैंक ऑफ इंडिया हो गया, दसवें नंबर पर आ जाएगा आपका कौन सा बैंक, हाँ ठीक है, ओके, फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ, थोड़ा सा बीच में मिक्स हो जाता है, ठीक है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ एक बार। तो बैंक ऑफ इंडिया, ठीक, Punjab national bank, UCO bank, ठीक है, यूनियन बैंक, दसवें नंबर पर यूनियन बैंक, ग्यारहवें नंबर पर सेंट्रल बैंक, ठीक, ग्यारहवें नंबर पर सेंट्रल बैंक, ठीक है, क्लियर, ओके। फिर उसके बाद बारहवें नंबर पर Indian Overseas Bank, Indian Overseas Bank. Total बारह बैंक हैं जिन्हें नेशनल बैंक का दर्जा दिया गया है, ठीक है, ओके। तो एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं ताकि हमको याद रहे वो चीज। तो वर्तमान में कितने बैंक हैं जिन्हें नेशनल बैंक का दर्जा दिया गया है? बारह बैंक, ठीक है ना। तो पहला आपका आ जाएगा कौन सा? Punjab national bank, bank of Baroda, union bank, India, SBI, फिर इसके बाद बैंक ऑफ बड़ौदा, फिर उसके Punjab and Sind bank, Andhra bank, UCO bank, Canara bank, Indian Overseas bank, फिर उसके बाद आपका आ जाएगा बैंक ऑफ इंडिया और लास्ट में आपका Andhra bank, bank of Maharashtra, sorry bank of Maharashtra. ये टोटल बारह बैंक है जिन्हें नेशनल बैंक का दर्जा दिया गया है, ठीक। अभी हाल ही में क्या बोलते हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा में देना बैंक और विजया बैंक का विलय कर दिया गया 2019 में, ठीक। बैंक ऑफ बड़ौदा में किसका विलय हो गया? देना बैंक और विजया बैंक का विलय हो गया। तो टोटल ओवरऑल कट पीट करके अभी एट द प्रेजेंट बारह बैंक हैं जिन्हें नेशनल बैंक का दर्जा दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको, टोटल कितने? बारह बैंक। ज्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है इसमें, ठीक, और ना ही ज्यादा डीप क्वेश्चन जाएगा, ठीक। तो उतना ही जानो जितना वो हमको जरूरत है। एक्स्ट्रा जानबूझ करके दिमाग को लगाना या उस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक। तो इकोनॉमिक्स फोकस करेगा आपका करंट अफेयर पर, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इकोनॉमिक्स फोकस करेगा करंट अफेयर पर। तो डेली न्यूज़पेपर कंटिन्यू पढ़ते रहो और डेली देखते रहो कि न्यूज़पेपर में इकोनॉमिक्स रिलेटेड क्या क्या नया नया चीज़ आ रहा है, ठीक। क्योंकि MPPSC में जो इकोनॉमिक्स का सिलेबस है वो बहुत शॉर्ट है, बहुत छोटा है वो, ठीक। तो उतना डीप क्वेश्चन जाना है नहीं उसको, तो जितना जाना है और जितना जानना जरूरी है उतना चीज़ों को जानते हुए चलो, नोट करते चलो और उसको पढ़ते चलो। एक्स्ट्रा अपना दिमाग बिल्कुल मत लगाइएगा, जितना ज़रूरत है उतना ही स्टडी कीजिए। एक्स्ट्रा पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि जो चीज़ आनी नहीं है उसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्लियर। तो नेक्स्ट वीडियो में ठीक आपको फिर से एक नया टॉपिक लेकर के आऊँगा और उसको पढ़ाऊँगा। आप सिर्फ इतना करिए कि जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उसको अच्छे से सुनिए, नोट कीजिए और अगर कोई प्रॉब्लम्स हो तो कमेंट्स कीजिए, ठीक। बाकी आपके हर प्रॉब्लम को सॉल्यूशन देने के लिए मैं बैठा हूँ, ठीक है। चलिए, नमस्कार, जय हिंद।